अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Vaneeza और आप देख रहे हैं kitchen with Vaneeza YouTube channel. आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार और झटपट से बनने वाली धनिए की ग्रीन चटनी। तो जल्दी से देखते हैं धनिए की ग्रीन चटनी बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा फ्रेश हरा धनिया लेंगे, इसे पानी से अच्छी तरह वॉश कर लें। एक अदद ग्रीन मिर्च, दो अदद लहसुन के जव्वे, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई हिस्सा नमक, एक बाउल दही। तो ये थी हमारी सारी चीज़ें। अब बनाना शुरू करते हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले एक ब्लेंडर लेंगे, इसमें धनिए को ऐड कर देंगे, हरी मिर्च ऐड कर देंगे, हरी मिर्च कम छोटे छोटे पीसेस में काट लेंगे, लहसुन के जव्वे ऐड कर दें, लाल मिर्च पाउडर और नमक ऐड करेंगे। नमक को आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब दो से तीन टेबलस्पून दही के ऐड कर देंगे। अब ब्लेंडर को चला देंगे और चटनी को अच्छी तरह ब्लेंड कर लेंगे। तो चटनी हमारी अच्छी तरह ब्लेंड हो चुकी है। अब ब्लेंडर को ऑफ कर देंगे और इसे उतार लेंगे। अब दही में ब्लेंड की हुई चटनी को ऐड कर देंगे। चम्मच से अच्छी तरह मिक्स कर लें। तो चटनी हमारी अच्छी तरह मिक्स हो चुकी है। अब एक और बाउल लेंगे और उसमें डिश आउट कर लेंगे। तो तैयार है हमारी ज़बरदस्त सी मज़ेदार सी झटपट से बनने वाली धनिए की ग्रीन चटनी। अब चटनी को खा कर चख कर चेक कर लेते हैं किस तरह की तैयार हुई है। तो बहुत ही मज़ेदार तैयार हुई है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस चटनी को आप हर तरह की चीज़ों और कबाबों के साथ खा सकते हैं, स्पेशली सींग कबाबों के साथ। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के नोटिफिकेशन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।